सुबह उटने में जोर आता है पड़ते टाइम नीन आती है इतनी ठंड में मुझस से उड़कर नहीं पड़ा जाता यार कल से पक्का सुबह जल्दी उड़ जाऊंगा कभी पूछा है अपनी मा से की वो सुबह बिना किसी की जगाए चार बचे क्यों और कैसे उड़ जाती है कभी पूछा है अपने पापा को नाइट सिफ्ट से आने के बाद की पापा कही रात को ठंड तो नहीं लगी आपको कभी पूछा है अपनी मा से की कितनी बार रसोई की जल्दी बाजी में उनकी उगलिया जली है ये सोच कर कि कही खाना लेट हो गया तो बस इस टेंट पर अगली बस का वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा सोल हो शायद एक्जाम की टेंशन कम हो जाए तुम टेंशन चे बसने के लिए सोते हो और तुमारे पापा तुमारी ही फ्यूचर की टेंशन दूर करने के लिए जाकते हैं तुम किताब सामने रखकर खाबों की दुनिया में खोए रथे हो तुमारी मम्मी तुमें सामने बेठा देखकर अगली साल की स्कूल डिसाइड करने की टेंशन में रथती है तुम्हारे दिमाग में वीकेंड पर दोस्तों के साथ घूमने के प्लैनिंग चल रही होती है वही तुम्हारे पापा के दिमाग में अगले मंद की फीस की टेंसन चल रही होती है अगली बार जब तुम्हारे पापा अपने जेब से तुम्हारी टूशन फीस निकाल कर देना तब पूछना कि उनके जेब में उनके खर्चे के लिए तो पैसे बच रहा है ना किताब सामने होती है लेकिन तुम फ्यूचर और पास्ट की दुनिया में ही खोए रहते हो किसे बचने की कोशिश कर रहे हो और क्या सोच रहे हो ममी पापा को दोखा दे रहे हो या दोस्तों को या टीचर्स को वाही तुमना बहुत ज्यादा भोले हो तुम्हें अभी तक ये भी नहीं पता कि तुम किसी और को नहीं बलकि खुद अपने आपको दोखा दे रहे हो क्यों अपने आपको यार 12 लाक वाली कार के फरजी सपने दिखा रहे हो कोई बंगला और आईपेड नहीं मिलने वारा तुम्हें ऐसा पढ़ने का ढोंग रचा करके ये जो मोबाइल पे तुम डेली दिन में सो बार फेस्बूक और वाटसप चेक करते हो ना उससे कई गुना तुमारे ममी पापा तुमारे फ्यूचर के बारे में सोचते हैं और जब तुमारा चोटा भाई या एक दिन तुमारा लड़का बड़ा होकर आईफोन या लेप्टोप या बाइक मांगेगा ना तब तुम समझोगे कि बच्चे की एक जिद पूरी करने के लिए पैरेंट्स को अपने खुद के सपनों से कितना बड़ा कंप्रोमाईज करना पड़ता है और तुमारा पड़ाय में मन इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि तुम सिर्फ पास होने के लिए या फिर कहीं पर सलेक्ट होने के लिए पढ़ते हो बाही तुम्हें तो टाइम ही नहीं अपने आपसे दो मिनट ये पूछने का कि आखिर सब लोग तुम्हें पढ़ने के लिए क्यों बोलते हैं तुम्हें पढ़ाय बहुत हाट लगती है क्योंकि तुम्हें फेस्बुक, वाटसब, इस्टग्राम इजी लगता है सुबह देर तक सोना इजी लगता है, बिस्तर में लेटकर मोबाइल से पढ़ना इजी लगता है वेड़ा अपने पापा को भी बोल दो कि बिस्तर में लेटकर डूटी कर ले अपनी मम्मी को भी बोल दो कि सुबह जल्दी उटकर परेशान होने की जरूत नहीं है जब तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हारे लिए लेट करके खाना नहीं मना सकते तुम्हारे लिए पैसे कमाने के लेट कर नोगरी नहीं कर सकते तो तुम क्या जादू मंतर चला दोगे विस्तर में लेटे-लेटे कल पढ़ूँगा, शाम से पढ़ूँगा, मंडे को टाइम टेबिल से पढ़ूँगा, हाफ एली एक्जाम के बाद पढ़ूँगा, ठंड कम होगी तब पढ़ूँगा, गर्मी कम होगी तब पढ़ूँगा, कल से जल्दी उटकर पढ़ूँगा, दोस्त के नोट्स में लें चल पाएगा और नाए किसी दोस्त के नोट से तू टोपर बन पाएगा हाँ सही सुना तुने मैंने बोला टोपर एक बार और सुन ले टोपर तू टोपर बनने के लिए पैदा हुआ है तू अपने पापा को वो भी तुम्हारी फीश चुकाने की last date से दो दिन पहले ही काम पर जाएं जब वो पूरा महीना काम करते हैं तुम्हारी फीश चुकाने के लिए तो तुम सोच भी कैसे सकते हो कि मैं अभी सो लेता हूं और दो दिन पहले सिर्फ important questions पढ़कर पास हो जाऊंगा बोत हो गया यार फ्लीज अब तो खुद को धोका देना बन कर दे अब तो कोई वज़े खोजले कि तुझे पढ़ना क्यों है ध्यान रग बेटा दुनिया को तब ही अंडर रख़ाएगा जब खुद को अंडर रखेगा इस दिमाग को बोल दे की भाई दोखा देना बन कर तुझे और सुन ले अपनी दिल की आवाज को कि तेरे लिए जिंद्गी के क्या मायने है और उसके लिए पढ़ाई क्यों जरूरी है किसी ने तेरा दिल तोड़ा है किसको तुझे कुछ बनके दिखाना है बेड़ा भले ही नोकरी ना लगे और भले ही तुम नोकरी ना करना चाहो लेकिन ये जो कितामों में जो एगा जो अकसर देख रहो है तुम ये तुमे जिंद्गी में किसी ना किसी मोड़ पर अपने अपनी पढ़ने लगेगा तो दोस्तों के साथ Facebook, WhatsApp पर टाइम वेस्ट नहीं करेगा जितना टाइम तो Facebook, WhatsApp पर बिताता है ना उतना अपने ममी, पापा के सपने जानने में लगा जिससे तो किताबों को कभी बोरिंग नहीं समझेगा और जिस कार को वो अभी तक छूँ भी ना पायो ना उसमें बेठा उनको, उसमें घुमा जिस अपार्टमेंट के गार ने उनको सामने खड़ा भी ना ने दिया उसी अपार्टमेंट को खरीद कर और तोड़ कर तुम वहाँ पर अपना दो मंजिल का बंगला खड़ा करके पैरेंट्स को गिफ्ट कर जिस स्कूल जिस जिगे को तुमारे पैरेंट्स बड़ा समझते है न वहीं पर तुम अपने ग्यान का दबदबा बनाओगे और अपने पैरेंट्स को प्राउड फिल कर वाओगे आ यार अब तो कुछ बड़ा कर ले खुद का नाम कर ले पढ़ने का मकसद ढूंड ले और ममी पापा के और खुद के कुछ अधूरे सपनों और कुछ बहुत बड़े सपनों को अचीव कर ले सोसने और करने से ही होगा उटकर पढ़ने से होगा आज कितना ही छोटा क्यों ना हो तू पर कल तो नाम तेरा ही होगा